अब दिव्य दरबार लगा रहे हैं, आप राजा की तरह सिंहासन पर बैठे हुए हैं। ये तो अहंकार की कुछ अतिरिक्त मात्रा हो गई है बागेश्वर बाबा में। तो अहंकार तो किसी का नहीं रहता है, रावण का रहा ही नहीं तो बागेश्वर बाबा में रहेगा। कहते हैं बाबा कि मैं तो रावण से फोन पर बात करता हूँ। यदि ऐसा है तब तो इंद्र देवता भी बाबा के व्हाट्सएप पर ही होंगे, तो इंद्र देवता से भी कह के थोड़ा बादल मंगवा लेते, कुछ बारिश करवा देते, मौसम कुछ मतलब ठंडा हो जाता। ये बागेश्वर बाबा तो एकदम ढोंगी है, पाखंडी है, लंपट है और समाज में बस अंधविश्वासों को जन्म देता है, पाखंड को, आडंबर को। ऐसे कई बाबा जेल की हवा खा रहे हैं। आसाराम बापू को देख लीजिए, दस साल से उम्र कैद काट रहा है, है ना। बाबा राम रहीम को देखिए, वो उम्र कैद काट रहा है, तब भी पब्लिक की आंख नहीं खुलती। ये आलतू फालतू बात करके ऐसा तो जिसको ये चमत्कार कहता है, वो तो सड़क पर जो बाजीगर होते हैं ना, सड़क छाप बाजीगर, वो भी ऐसा ऐसा खेल दिखाते हैं।
हिंदू राष्ट्र की ज्वाला Bihar से उठेगी, बाबा कह रहे हैं Bihar में आकर।
हाँ, हिंदू राष्ट्र, हिंदू राष्ट्र क्या होता है? हिंदू तो लोग तो इतने जात पात में बटे हुए हैं कि हिंदू राष्ट्र कैसे बनेगा, जो है ना। कितने ब्राह्मण हैं जो अपनी लड़कियों की शादी मतलब दलितों से करेंगे, कितने राजपूत हैं जो अपनी लड़कियों की शादी दुसाध से करेंगे, जबकि राजपूत भी हिंदू होते हैं, दुसाध भी हिंदू होते हैं, ब्राह्मण भी हिंदू होते हैं, दुसाध भी होते हैं। तो ये जो बागेश्वर बाबा है, ये तो बाबा है ही नहीं, ये तो भाजपाई भोंपू है और घूम घूम कर भाजपा के लिए, बीजेपी के लिए चुनावी ज़मीन तैयार कर रहा है कि आप उन्हीं मतलब उन्हीं से अगवानी भी करा रहे हैं, वही मत्था भी टेक रहे हैं, वही आपको प्रणाम भी कर रहे हैं और उनको आप पागल भी कर रहे हैं। अब ग्यारह महीने बाद चुनाव सर पर आ गया है तो फिर से वही हिंदू मुसलमान, हिंदू मुसलमान, हिंदू मुसलमान शुरू हो गया। अभी कर्नाटक में बजरंग बली बजरंग बली कहते हुए हारे हैं चुनाव, तब भी इन लोग को होश नहीं आया है। अंबेडकर क्या करते थे? एजुकेट, यूनाइट, स्ट्रगल, है ना, शिक्षा प्राप्त कीजिए, एक रहिए, संघर्ष कीजिए, है ना। अब बाबा के यहाँ पर्ची निकालने से देश बढ़ता है।
Bageshwar Dham वाले बाबा Bihar आए हैं और Bihar में के Patna जिले के naubatpur में कथा चल रहा है। इस दौरान बाबा का आगमन mahavirmandir में होता है और mahavirmandir ट्रस्ट के जो सचिव हैं पूर्व आईपीएस अधिकारी किशोर कुणाल जी के साथ वहाँ बदसलूकी होती है। इस विषय पर आज बातचीत करने के लिए हमारे साथ जुड़े हैं पूर्व आईपीएस अधिकारी अमिताभ कुमार दास सर। क्या कहिएगा सर, जिस प्रकार से एक पढ़े लिखे पूर्व आईपीएस अधिकारी के साथ एक अनपढ़ कहिए तो अनएडुकेटेड पर्सन इस तरह से व्यवहार करता है, क्या कैसा लगता होगा?
देखिए, अब मैं क्या कहूँ, मैं तो शुरू से ही इस बागेश्वर बाबा के आगमन का विरोध कर रहा हूँ। मैंने तो बाकायदा चिट्ठी लिखकर डीजीपी महोदय को इसके कार्यक्रम पर रोक लगाने की भी मांग की थी। ये बागेश्वर बाबा तो एकदम ढोंगी है, पाखंडी है, लंपट है और समाज में बस अंधविश्वासों को जन्म देता है, पाखंड को, आडंबर को। और सबसे बड़ी बात, ये बाबा है ही नहीं, ये तो भाजपाई भोंपू है, है ना, बीजेपी का भोंपू है। और ग्यारह महीने बाद लोकसभा चुनाव है, तो उसके पहले ये घूम घूम कर भाजपा के लिए चुनावी ज़मीन तैयार कर रहा है। अभी ये जैसे Patna में ही आया तो आप देखेंगे कि भाजपाई नेता जो लोग हैं उनमें कुछ अतिरिक्त उत्साह रहा।
बागेश्वर बाबा के भ्रमण को लेकर। जो मनोज तिवारी हैं भाजपा के सांसद, जिनको लोग रिंकिया के पापा भी कहते हैं, सारथी बन गए थे और इनकी गाड़ी को ड्राइव करके ला रहे थे।
वो तो सारथी सारथी बन गए थे सर।
ऐसे ही जो बेगूसराय के सांसद हैं गिरिराज सिंह, केंद्रीय मंत्री भी हैं, वो भी उछल कूद कर रहे थे। एक और राम भक्त हैं सुशील मोदी, वो इनसे मिलने पहुंच गए। तो ये जो बागेश्वर बाबा है, वही आप समझें, तो ये जो बागेश्वर बाबा है ये तो बाबा है ही नहीं, ये तो भाजपा ही भोंपू है और घूम घूम कर भाजपा के लिए, बीजेपी के लिए चुनावी ज़मीन तैयार कर रहा है।
रामकृपाल यादव भी गए थे
भाजपा शुरू से ऐसे ढोंगियों की मदद लेती रही। आपको याद होगा बाबा रामदेव पहले कहा करता था कि मोदी की सरकार बनेगी तो पैंतीस रुपये लीटर पेट्रोल बिकेगा, है ना। अब मोदी जी नौ, नौ साल से प्रधानमंत्री हैं और पेट्रोल सौ रुपये से ऊपर है। तो ऐसे ढोंगियों की शुरू से भाजपा मदद लेती आ रही है और बागेश्वर बाबा भी उसी की कड़ी में है। और अभी जिस घटना की आपने चर्चा की, ये जो कल mahavirmandir Patna में जो घटना हुई, जिसमें मंदिर के जो सचिव हैं आचार्य किशोर कुणाल, जो 72 बैच के आईपीएस रहे हैं, बहुत सीनियर आईपीएस रहे हैं, उनके साथ जिस तरह बाबा के बाउंसरों ने, मतलब जो निजी अंगरक्षक होते हैं बाउंसर, उन लोगों ने जो धक्का मुक्की की, उसका वीडियो, उसका, उसकी तस्वीर वायरल हो रही है और उसको देख के हम लोग बहुत आहत हुए हैं कि बताइए, इससे पता चलता है कि बागेश्वर बाबा में कितना अ, मतलब अहंकार आ चुका है। जब बागेश्वर बाबा पैदा भी नहीं हुआ था तब आचार्य किशोर कुणाल आईपीएस बन गए थे, है ना। और आचार्य किशोर कुणाल की एक प्रतिष्ठा है समाज में, एक अच्छे आई, मैं हर बात पर उनसे सहमत नहीं होता हूँ, लेकिन उन्होंने अच्छे काम किए हैं, महावीर कैंसर हॉस्पिटल खुलवाया है, एक पढ़े लिखे व्यक्ति हैं। और ये जो बागेश्वर बाबा तो खैर पूरा मतलब लंपट ही समझिए, और अपने बाउंसरों से उनसे धक्का मुक्की करवा रहा है। इससे लगता है कि बाबा में बहुत मतलब जिसको कहते हैं अहंकार आ गया है, एक एरोगेंस आ गया और ख़ुद को बाबा बहुत बड़ा तीस मार खान समझने लगा है। तो इस घटना की जितनी निंदा की जाए ये कम है। मैं तो मांग करूंगा कि बाबा को, बागेश्वर बाबा को आचार्य किशोर कुणाल से माफ़ी मांगनी चाहिए कि जो कुछ उसके बाउंसरों ने किया है। और ये मैं ये भी कहूँगा कि इसमें थोड़ी गलती तो आचार्य किशोर कुणाल की भी है, किशोर कुणाल सर की भी है। वो इतने सीनियर आईपीएस रहे हैं तो उनको ऐसे लंपट बाबाओं के चक्कर में पड़ना ही नहीं चाहिए था। अगर बागेश्वर बाबा आया था mahavirmandir में तो आता और पूजा करके चला जाता, उसके साथ कुणाल साहब को रहने की कोई आवश्यकता नहीं थी। तो कुणाल साहब को ऐसा कोई भी काम नहीं करना चाहिए जो उनकी गरिमा के प्रतिकूल हो, उनकी गरिमा के विपरीत हो। तो थोड़ी गलती तो किशोर कुणाल सर की भी है कि उन्होंने बाबा को कुछ ज़्यादा ही भाव दे दिया। जी
सर। आने से पहले यहाँ Dhirendra Shastri बोलता है कैसे हो Bihar के पागलों, संपूर्ण बिहारियों को पागल करार देता है।
सोचिए, सोचिए, ये देखिए, ये भी इसका अहंकार ही बोल रहा है कि आप उन्हीं ए, मतलब उन्हीं से अगवानी भी करा रहे हैं, वही मत्था भी टेक रहे हैं, वही आपको प्रणाम भी कर रहे हैं और उनको आप पागल भी कर रहे हैं, तो ये भी आपका अहंकार बोल रहा है। तो ऐसे बाबाओं की जगह तो देखिए जेल में है, है ना। अब ये बाबा हिंदू राष्ट्र की बात करता है जो सरासर संविधान विरोधी मांग है, क्योंकि आप जानते हैं जो अंबेडकर का संविधान है उसने इस देश को धर्मनिरपेक्ष बनाया है, सेकुलर बनाया है। संविधान की जो प्रस्तावना है उसमें भी भारतवर्ष को एक धर्मनिरपेक्ष देश बनाया गया है। तो इस धर्मनिरपेक्ष देश में आप यदि हिंदू राष्ट्र की बात करते हैं, गैर हिंदुओं के साथ भेदभाव की बात करते हैं, तो ये संविधान विरोधी बात है। अभी हाल में पंजाब में एक अमृतपाल सिंह था, खालिस्तान की बात करता था, तो उसको बंद कर दिया गया जेल में। तो जिस तरह खालिस्तान की बात करना गैर कानूनी है, संविधान विरोधी है, उसी तरह हिंदू राष्ट्र की बात करना भी संविधान विरोधी है। और ऐसे कई बाबा जेल की हवा खा रहे हैं। आसाराम बापू को देख लीजिए, दस साल से उम्र कैद काट रहा है, है ना। बाबा राम रहीम को देखिए, वो उम्र कैद काट रहा है, तब भी पब्लिक की आंख नहीं खुलती, तो हम लोग क्या करेंगे?
कहा जाता है कि चमत्कारी हैं वो लोग, तो बलात्कारी।
वही ना बोले, यहाँ तो चमत्कार और बलात्कार में फर्क ही मिट गया है। ये बाबा लोग ही ऐसे लंपट हो गए हैं। अब यही बागेश्वर बाबा कहता है कि हम चमत्कारी हैं। मैं तो आपके चैनल पर इसको चुनौती देता हूँ कि चमत्कारी है तो गैस सिलेंडर का दाम घटा के दिखाए। बारह सौ रुपया में गैस सिलेंडर बिक रहा है, आम आदमी की कमर टूट गई है महंगाई से। अगर ये बागेश्वर बाबा में सच में कोई चमत्कारी शक्ति है, दैवीय शक्ति है, तो इस बाबा को आपके चैनल पर मैं चुनौती देता हूं कि गैस सिलेंडर का दाम घटा करके दिखाए, तब मैं बाबा का लोहा मानूंगा। और ये आलतू फालतू बात करके ऐसा तो जिसको ये चमत्कार कहता है, वो तो सड़क पर जो बाजीगर होते हैं ना, सड़क छाप बाजीगर, वो भी ऐसा ऐसा खेल दिखाते हैं।
मदारी से।
हाँ, वही मदारी कहिए, बाजीगर कहिए, हाथ की सफाई दिखाते हैं जो सड़क छाप मदारी या बाजीगर, तो उसको आप चमत्कार कहिएगा।
उसको नजरबंद भी बोला जाता है कहीं कहीं।
अब जो बोले हैं तो शब्दों का ये है, लेकिन काम तो वो लोग वही करते हैं ना। तो वही आप ये कह रहे हैं, ये पर्ची निकाल रहे हैं, क्या है तो ना, ये आप ये भाजपाई भोंपू है और ये लोग ढोंग ढोंग खाली फैलाता है। अभी देखिए गर्मी में उसमें कितने लोग बेहोश हो गए,
कितने लोग का तबीयत खराब हो गया था।
कितने वही ना बोले, इतनी गर्मी है, चालीस डिग्री की गर्मी है, मई महीना है, आपने हज़ारों लाखों को इकट्ठा कर लिया।
हाँ,
तो कहते हैं बाबा कि मैं तो रावण से फ़ोन पर बात करता हूँ। यदि ऐसा है तब तो इंद्र देवता भी बाबा के व्हाट्सएप पर ही होंगे, तो इंद्र देवता से भी कह के थोड़ा बादल मंगवा लेते, कुछ बारिश करवा देते, मौसम कुछ मतलब ठंडा हो जाता है ना।
ठंडा कर। हाँ,
तो तो इनको तो इंद्र देवता से व्हाट्सएप पर चैट करना चाहिए था बाबा को। इतनी गर्मी में इतने बूढ़े बच्चे औरतें कौन कौन बेहोश हो गए। अब मान लीजिए कोई घर जाके मर जाता है या ऐसे बीमार रहता है तो उसकी जिम्मेदारी बाबा लेगा? जी।
हिंदू राष्ट्र की ज्वाला Bihar से उठेगी, बाबा कह रहे हैं Bihar में आकर।
हम्म, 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 हम्म। हाँ, हिंदू राष्ट्र, हिंदू राष्ट्र क्या होता है? हिंदू तो लोग तो इतने जात पात में बटे हुए हैं कि हिंदू राष्ट्र कैसे बनेगा, जो है ना। कितने ब्राह्मण हैं जो अपनी लड़कियों की शादी मतलब दलितों से करेंगे, कितने राजपूत हैं जो अपनी लड़कियों की शादी दुसाध से करेंगे, जबकि राजपूत भी हिंदू होते हैं, दुसाध भी हिंदू होते हैं, ब्राह्मण भी हिंदू होते हैं, दुसाध भी होते हैं, कितने हैं? तो ये हिंदू राष्ट्र हिंदू राष्ट्र करने से क्या होगा? हिंदू राष्ट्र क्या होता है? हिंदू राष्ट्र देखिए, जो धर्मनिरपेक्ष देश है, धर्मनिरपेक्ष बना रहना चाहिए, जहाँ हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई सबको मिल के मजबूत रहना चाहिए। ये तो भाजपा की बोली बोलता है और इसके तो इसका सारा खर्च भी मुझे लगता है भाजपा ही उठाती है। नहीं तो इतना लाखों करोड़ रुपया कहाँ से खर्च होता है? कुछ साल पहले तक बागेश्वर बाबा का कोई नाम नहीं जानता था, सड़क पर घूमते चलता था। दो तीन साल से जो गोदी मीडिया है, जो भाजपा के दलाल चैनल सब हैं, उन्होंने इसको ऐसा मतलब एक नायक के रूप में, एक हीरो के रूप में इसको दिखा रहे हैं।
छब्बीस सत्ताईस साल का युवा के पीछे इतना।
हम क्या इसकी पढ़ाई लिखाई है, कौन इसने शिक्षा हासिल की है? ये तो इस देश का दुर्भाग्य है कि ऐसे बाबा ताबा लोग आते हैं और पब्लिक को उल्लू बनाते हैं और फिर चल देते हैं, है ना। तो और अब पब्लिक भी यहाँ की वैसी है जिसकी आंखें नहीं खुलती। आसाराम जेल चला जाए तब भी पब्लिक की आंखें नहीं खुलेंगी, बाबा राम रहीम को उम्र कैद हो जाए तब भी पब्लिक की आंख नहीं खुलेगी। कल कोई बागेश्वर बाबा का कोई कांड निकल जाएगा, ये भी जेल चले जाएंगे तो एक नया बाबा आ जाएगा मार्केट में।
फिर सर इस धर्मनिरपेक्ष देश को, जो संवैधानिक देश है, babasaheb के दिया हुआ संविधान से ये देश चलता है, आखिर हिंदू राष्ट्र हिंदू राष्ट्र बनाने की ये चिल्ला क्यों नहीं, चीखते चिल्लाते क्यों चलते हैं ऐसे लोग?
नहीं नहीं, ये तो भाजपा ही एजेंडा ना है। भाजपा देखिए हर जगह हिंदू मुसलमान को झगड़ा करके चुनाव मतलब वोट लेती है, ध्रुवीकरण करती है वोटों का। भाजपा को लगता है कि अस्सी फीसदी हिंदू हैं हिंदुस्तान में, बीस फीसदी मुसलमान हैं, हम मुसलमानों को अलग करके अस्सी फीसदी का वोट ले लेंगे तो हमारी सरकार चलेगी। नौ साल में तो मोदी ने कोई काम किया नहीं। पंद्रह लाख रुपए आज भी मैंने अपना अकाउंट चेक किया है, मेरे अकाउंट में नहीं आए। आप भी जाके चेक कीजिएगा, आपके भी अकाउंट में नहीं आए होंगे, है ना। दो करोड़ नौकरियां तो हर साल किसी को मिली नहीं हिंदुस्तान में। बुलेट ट्रेन तो चला नहीं एक भी, है ना। एक सौ स्मार्ट सिटी तो बना नहीं, दाऊद इब्राहिम तो गिरफ्तार हुआ नहीं, सारी चीज़ों पर तो नरेंद्र मोदी फेल कर गए। तो अब फेल कर गए, अब ग्यारह महीने बाद चुनाव सर पर आ गया है, तो फिर से वही हिंदू मुसलमान हिंदू मुसलमान हिंदू मुसलमान शुरू हो गया। अभी कर्नाटक में बजरंग बली बजरंग बली कहते हुए हारे हैं चुनाव, तब भी इन लोग को होश नहीं आया है, है ना।
बाबा पर्चा नहीं निकाले थे कर्नाटक वाला चुनाव का क्या?
हाँ, लगता है बाबा बागेश्वर बाबा कोई लोग कर्नाटक नहीं ले जा सकते, वहाँ भी पर्ची निकाल देते, है ना।
हाँ
इन लोग ये सब बाबा सबको देखिए जेल भेजिए, मैं तो यही कहता हूँ उनको जेल भेजिए, कहिए कि चमत्कार है तो जेल की दीवार तोड़ के निकल जाओ, सीधी बात है।
हाँ, कुछ दिन पहले बाबा के अपने भाई का पर्चा नहीं निकाल पाए थे सर।
अब बाबा, हाँ भाई जेल गया था, वो वीडियो वायरल हुआ था किसी दलित की शादी में, इसका बागेश्वर बाबा का भाई जाके गाली गलौज कर रहा था, कट्टा लेके घूम रहा था, पुलिस ने पकड़ के अंदर कर दिया था।
हाँ,
अब ये क्या है, फिर मैं आपके चैनल के माध्यम से लोगों से कहता हूँ कि भाई देखिए ये अंतरिक्ष युग है, इक्कीसवीं सदी है, दुनिया के जो दूसरे देश हैं वो मंगल ग्रह पर भेजने के लिए रॉकेट तैयार कर रहे हैं, मंगल ग्रह पर आदमी को भेजेंगे। और हिंदुस्तान के जो लोग हैं बागेश्वर बाबा से पर्ची निकाल रहे हैं। तो इस देश का दुर्भाग्य है। इसलिए अंतरिक्ष युग में वो मतलब विज्ञान की बात होनी चाहिए, ज्ञान की बात होनी चाहिए और बाबा ताबा के चक्कर में नहीं पड़िए। जी
जहाँ इक्कीसवीं सदी सदी में babasaheb अंबेडकर, फुलियार और पेरियार के बीच विचार पर लोग को चलना चाहिए, जहाँ एक तरफ लोग चमत्कार के पीछे भाग रहे हैं। क्या कहिएगा सर?
ये देखिए वही वही बात है। मैं तो अम्बेडकर को अपना मतलब समझिए कि आदर्श मानता हूँ, जबकि मैं खुद दलित नहीं हूँ, ये भी मैं स्पष्ट कर देता हूँ, लेकिन मैं अम्बेडकरवादी हूँ और babasaheb अंबेडकर मेरे मतलब नायकों में से रहे हैं। अंबेडकर क्या करते थे? एजुकेट, यूनाइट, स्ट्रगल, है ना। शिक्षा प्राप्त कीजिए, एक रहिए, संघर्ष कीजिए, है ना। अब बाबा के यहाँ पर्ची निकालने से देश बढ़ता है। तो ये बात मैं आपके चैनल से, the activist, अब एक लोकप्रिय चैनल है, इस चैनल के माध्यम से मैं लोगों को कहूँगा कि वो जो babasaheb अंबेडकर थे या ज्योतिबा फुले थे, पेरियार थे, शाहू जी महाराज थे, बड़े बड़े जो समाज सुधारक हुए, उनके रास्ते पर चलना है। और ये बाबा ताबा के चक्कर में पड़ के जो अपने गाढ़े पसीने की कमाई है वो सिर्फ बर्बाद होगा और तो कुछ होगा नहीं।
सर कुछ देर कुछ चंद मीटरों की दूरी पर कहिए या कुछ किलोमीटर की दूरी पर कहिए जहाँ बाबा का प्रवचन चल रहा है, babasaheb अंबेडकर की मूर्ति तोड़ दी जाती है।
वही इस देश का दुर्भाग्य है ना कि यहाँ कहते हैं ना कि हंस चुगेगा दाना दुनका कौआ मोती खाएगा। वही है, अंबेडकर की मूर्तियां तोड़ी जा रही है। अब बागेश्वर बाबा का दिव्य दरबार लग रहा है। अब ये दिव्य दरबार क्या होता है? दरबार तो राजा महाराजाओं का लगता है और ये राजतंत्र है। लोकतंत्र में आप कैसे दरबार लगा सकते हैं? इसका मतलब है कि आप लोकतंत्र की खिल्ली उड़ा रहे हैं। दरबार तो राजा महाराजाओं का लगता है ना, राजतंत्र में दरबार लगता है, लोकतंत्र में कैसे दरबार लगेगा? यदि आप लोकतंत्र में दरबार लगा रहे हैं, इसका मतलब कि आपको जनतंत्र में आस्था नहीं है, आपको लोकतांत्रिक मूल्यों में आस्था नहीं है। आप दिव्य दरबार लगा रहे हैं, आप राजा की तरह सिंहासन पर बैठे हुए हैं। ये तो अहंकार की कुछ अतिरिक्त मात्रा हो गई है बागेश्वर बाबा में। तो अहंकार तो किसी का नहीं रहता है, रावण का रहा ही नहीं तो बागेश्वर बाबा में रहेगा।
पूर्व आईपीएस अधिकारी अमिताभ कुमार दास जी से हमारी बातचीत हो रही थी बाबा Bageshwar Dham के पीठाधीश जो है Dhirendra Shastri को लेकर। कल धीरेन्द्र, फिर से आपको एक बार बता दूं, कल Dhirendra Shastri Patna के हनुमान मंदिर में आए और वहाँ जो मंदिर के ट्रस्ट के सचिव हैं, जो पूर्व आईपीएस अधिकारी रह, रह चुके हैं, उनके साथ बदतमीजी किया गया उनके बाउंसरों के द्वारा। इसी विषय को लेकर सर से बातचीत हुई, पूरी बातचीत कैसी लगी अपनी प्रतिक्रिया कमेंट बॉक्स में दे। और Dhirendra Shastri को लेकर आपकी क्या प्रतिक्रिया, अपनी प्रतिक्रिया हमारे कमेंट बॉक्स में जरूर दें। इस वीडियो को फेसबुक पेज पर देखें, पेज को फॉलो करें, यूट्यूब पर देखें, चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।